जब जीवीपन चीफिनिस्टर थे तो उस जगा पर पांच सो साल तक मुसलमान नमाजे पड़े पॉंगरेस के जीवीपन मुख्यमंत्री थे राद के अंधेरे में उसमें मूर्तियां रख दी गई मेरी मस्जिद थी है और रहेगी उनों मूर्तियां नहीं निकाले और फिर वहाँ पे एक कलेक्टर थे जिनका नाम था नायर नायर साब मस्जिद बन कर आके वहाँ पर पुजा शुरू कर दिये और नायर साब जन संग के पहले मिंबर आफ पारलिएंट बने पहले मिंबर आफ पारलिएंट बने फिर 1986 में लॉक्स खोले गए बगर मुसल्मानों को सुने बूटा सिंग्स जिनास कर दिये 6 दिसंबर 1992 को सुप्रीम कोड को ये वादा करके बीजेपी संग परिवार बाबरी मस्जिद को डेमॉलिश कर दिये और बीजेपी के पास ये मुद्ध कब आया कब आया आपको मालूं आपको मालूं बीजेपी कब उठाई 1989 में पालन पूर में बीजेपी रिजेपी रिजूलूशन पास करी विश्वा इंदु परिशच जब फाम हुई जब तो राम मंदिर नहीं था महातमा गांदी बोले क्या महातमा गांदी इस बारें बोले उन्हों तो बहुत बड़े उन्हों तो हेराम बोलके मारने वाला गोली मारा उनको गोट से उनके जबान से ही तो निकला था वो बोले क्या नहीं बोले तो ये पूरा एक सिस्टेमेटिक तरीखे से भारत के मुसल्मानों से ये बाबरी मस्जिद को छीन लिया गया सुप्रीम कोट का यखीनन फैसला है सुप्रीम कोट हमारे मुलकी आखरी एपेक्स कोट है टाइटल सूट था तो टाइटल सूट में सुप्रीम कोट ने ये कही दिया कि फेद की बुनियाद पर हम ये जगा मुसल्मानों को नहीं दे सकते सुप्र innovation कोट ये भी कहे दिया कि वहां पर मंदिर को तोड़ कर मस्जिद नहीं बनाई गई कि सुप्र económ कोट ने कहा उस जज्जमेंट में और मैंने सुप्र ने कोट के जजजमेंट आने के बाद ये रियक्शन आपको मीडिया को दिया था कि एक सुप्रीम कोट के रिटाइट चीफ जस्सिस तन का नाम जस्सिस जेस वर्मा नाम था उन्होंने सुप्रीम कोट के बारे में कहा था कि सुप्रीम कोट इस सुप्रीम बट नॉट इन्फैलिबल यह उन्होंने कहा था मैं फिर से कह रहा हूं और मैंने उस वक्त ये कहा था कि ये जज्जमेंट आने के बाद ऐसे कई मुद्धे खुल जाएंगे जिसको अंग्रेज में बोलते है पैंडरा बॉक्स विल बी ओपन और अज आप देख रहे हैं कि हर जगा पर संग परिवार जाकर ये बोलता है कि नहीं यहां पर मजविद नहीं थी ये मेरा मानना है ये मेरा बोलना है हर हम ये बोल रहे हैं अगर जी बी पंद मुद्धिया हटा ने थे तो क्या आज ये दिन देखना पड़ता हमारे के अगर 1986 में ताले नहीं खुले जाते तो क्या आज ये दिन आ था क्या अगर 6 दिसंबर को बाबरी मज़ी डेमालिशन नहीं होता तो क्या ये दिन देखना पड़ता ये सवाल है हमारे इसका जवाब कोई देहीं नहीं रहा है और फिर उपर से जो अपने आपको सेकुलियर बोलते हैं वो बोल रहे हैं कि दिल्ली का मुख्य मंत्री और जो अलाइंस में हम हर ट्यूजे कू सुरजकन पाट और हनुमान चली सफ स्कूल में बॉर्मेंट स्कूल में पढ़ाएंगे गॉर्मेंट स्कूल का कोई रिलिजन हो तो आए क्या हैं अभी तो सब का जगड़ा चल रहा है क्या जगड़ा है जगड़ा क्या है अगर मोडी नहीं रहते तो हम भी चले जाते हम उन सब से पूछ रहे के बताओ यह जो मैं बाते कर रहा हूँ तीन इंसिडन्स बोल रहा हूँ जी बी पंज जब चीफ मिनिस्टर थे 1986 इस पर क्या बोलना है आप लों का बोलो कोई नहीं बोलता है इसलिए नहीं बोलता क्यूंकि सब को मेज़ॉरिटी कम्यूनिटी के ओर्ट को हासिल करने का जगड़ा है और नरेंदर मोडी ये काम कर के मेज़ॉरिटी ओर्ट को कॉंसलिडेट करना चाहते हैं और इससे एक पैगाम दे रहे हैं भारत के मुसल्मानों के के आपका भारत की पॉलिटिक्स में आपका क्या मुखाम है आपकी प्लेस क्या है ये बताया जा रहा है